सिनमे शो में आज बताएंगे तू जूटी मैं मकार की कितनी टिक्टे बिकी जानिये दिली हाई कोट ने क्यू दिये सीरीज कॉलेज रोमांस पर एफाई आर करने के आदेश और आजा देवगर ने पठान की सक्सेस पर बात करते हुए क्या कहा तो चलिए दालते हैं नजर आज की बड़ी खबरों पर प्रियंका चोप्रा की सीरीज सिटेडल का ट्रेलर आ गया है ये एक स्पाइ त्रिलर सीरीज है जिसमें प्रियंका जासूस पनी है रूसो ब्रादर्स की इस सीरीज के पहले दो एपिसोड्स 28 एप्रिल को रिलीज किया जाएंगे और इसके बाद 26 मैस से हर हफ़ते इसके नए एपिसोड्स को रिलीज किया जाएगा सोनी लिप की मशूर वेब सीरीज रॉकेट बॉइस की दूसरे सीजन का ट्रेलर आ गया है ट्रेलर में पूर्व प्रधान मर्ति जवाहरलाल नहरू की मृत्यू के बाद का समय दिखाए गया है सीरीज में जिम सर्ब और इश्वाक सिंग भी दिख रहे हैं और इसे 16 मार्च से देखा जा सकेगा अजय देवगंड की आपकामिंग फिल्म भोला का कल ट्रेल और लॉंच हुआ था इसी लॉंच इवेंट के मौके पर अजय ने शारू की पठान की सक्सेस पर बात की और भूमी पढ़नेकार की फिल्म भीड का दूसरा टीजर आया है लॉक्टाउन पर बनी इस फिल्म को अनुभव सिन्हा डिरेक्ट कर रहे हैं टीजर में राजकुमार दमदार डायलोग बोलते दिख रहे हैं मूवी में आशतो श्राना, कृतका कामरा, दिया मिर्जा और पंकच कपूर जैसे एक्टर्स दिखेंगे फिल्म 24 मार्च 2023 को रिलीज होगी ममूटी की फिल्म क्रिस्टिफर थेटर्स के बाद अब OTT प्लाटफॉर्म पर रिलीज होने वाली है इससे 9 मार्च से Amazon Prime वीडियो पर देख सकेंगे दिली हाई कोट ने OTT प्लाटफॉर्म TBF की सीरीज कॉलेज रोमांस पर F.I.R करने का आदेश दिया है कोट ने आरोप लगाया है कि सीरीज की भाषा आपत्ती जनक और अशलील है जिसे देख और सुनकर आज के यंग्स्टर्स के दिमाग पर खराब प्रभाव पड़ेगा Justice Swarana Kanta Sharma का कहना है कि इस सीरीज की भाषा इतनी खराब है कि उन्हें येज़ फोन लगा कर इस सीरीज को देखना पड़ा पार अंजित की फिल्म सरपटा परमराई के दूसरे पार की अनौनस्मेंट हो गई है इस फिल्म का नाम होगा सरपटा परमराई डाउन 2 इस boxing drama में actor Arya दिखाए देंगे और film में 1970 के समय की कहानी को दिखाया जाएगा जल्द ही इसकी release date भी announce हो जाएगी रन्बीर कपूर ने बताया कि वो संदीप रैडी वांगा की film Animal के बाद 6 महीने का break लेंगे यानि आने वाले 6 महीने तक वो किसी भी film या project को sign नहीं करेंगी पिंक फिला से बात करते हुए रन्बीर कपूर ने कहा कि वो अभी पिता बने है और वो अपनी बीटी के साथ कुछ समय बताना चाते है रन्बीर कपूर और श्रदा कपूर की फिल्म तू जूटी मैं मकार 8 माच को रिलीज होने वाली है मगर रिलीज से पहले फिल्म की एडवांस टिकेट धड़ले से बिक रही है आंकडे से अंदाजा लगा जा रहा है कि फिल्म एक बड़ी ओपनिंग लेगी पिंक विला के रपोर्ट के मुताबिक पहले दिन के लिए देश भर में सोमवार शाम तक फिल्म की करीब 25,900 टिक्ने बिख चुकी है अभी भी रिलीज में एक दिन बचा हुआ है तो ये आंकडा अभी और बढ़ सकता है अगर ऐसा होता है तो फिल्म पहले दिन करीब 15 से 20 करोटी ओपनिंग ले सकती है ये कह सकते हैं कि होली की छुटी पर फिल्म को डिलीज करने का फायदा मेकर्स को होगा इसके बाद की कमाई फिल्म के कॉंटेंट पर निर्भर करेगी रितिक रोशन और दीपिका पडिकोन जल्द ही फिल्म फाइटर में नजर आने वाले है जिसकी शूटिंग इन दिनों चल रही है रितिक ने फाइटर के क्रू मेंबर्स के साथ तस्वीर शेयर करके बताया कि उन्होंने शूटिंग का स्केडियूल रैप कर लिया है ये इंडिया की पहली एरियल आक्शन फिल्म होने वाली है मतलब ऐसी फिल्म जिसमें हवा में आक्शन होते दिखाए देगा फिल्म अगले साल 25 जनवरी को रिलीज होगी रंदी फुर्णा ने अपनी अगली फिल्म की अनाउंस्मेंट कर दी है उनकी फिल्म का नाम होगा 75 का छोरा मूवी में उनके साथ नीना गुपता, गुल्षन ग्रोवर और संजर मिश्रा भी नज़र आएंगे कहानी 75 साल के एक यंग आदमी की होगी सिधात मलहोत्रा और कियारा अडवानी शेर शाफ फिल्म में साथ दिखाए दिये थे अब खबर आ रही है कि दोनों एक बार फिर से स्क्रीन शेर करेंगे बॉलीवर हंगामा की रिपोर्ट के मताबिक कारान जोहर एक रॉम कॉम फिल्म बनानी जा रहे है जिसके लिए किया रहा और सिधात को कंसिडर किया जा रहा है रिपोर्ट के मताबिक फिल्म की स्क्रीप्ट लॉक कर ली गई है हाला कि इसे लेकर कोई उफिशल कंफिमेशन अभी नहीं आई है तु जूटी मैं मकार के प्रोमोशनल इवेंट में जब रन्बीर से ब्रहमस्त्र 2 पर बात किया गया तो उन्होंने बटाया कि इस वाक्त अयान मुखर जी इसकी स्क्रिप्टिंग कर रहे है अगर सब कुछ ठीक रहा तो इस साल के अंट तक ये फिल्म फ्लोर पर आ जाएगी उन्होंने कहा हमें ब्रहमस्त्र 2 और 3 दोनों बनानी है और अभी आयान फिल्म लिख रहे है और हो सकता है इस साल के अंट या अगले साल से इसकी शूटिंग शुरू हो जाए साथ फिल्मेकर वेंकिटेश महा ने राउंटीबल इंटिव्यू में के जीएफ के रौकी भाई का मजाक उड़ाया जिसके बाद बात इतनी बढ़ी कि उन्हें माफी मागनी पड़ी वेंकिटेश ने यश्के किरदार रौकी भाई का मजाक उड़ाते हुए उन्हें अब शब भी कहे थे बाद में ट्विटर पर जब लोगों ने उनके खिलाफ लिखना शुरू किया तो उन्हें फिर माफी मागनी पड़ी तो बस ये थी आज की बड़ी खबरे आपके लिए इन खबरों को लखा है हमारी साथ ही मेगनाने अब मुलाकात होगी अगले एपिसोड में तब तक जुरे रहे हम से और हापी हो ली